हमारे चैनल में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो जिसमें TGT PGT के रिजल्ट संबंधी न्यूज है और सत्ताईस हज़ार नया विज्ञापन अपडेट भी है। ग्राम पंचायत सहायकों की नियुक्ति पर हाईकोर्ट का रोक लग गया है और जूनियर एडेड हाई स्कूलों में हेड मास्टर पद के लिए विभागीय परीक्षा की जाएगी। आइए तो सारे न्यूज़ को विस्तार से देखते हैं। माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड TGT PGT 2021 का जो परिणाम है अगले सप्ताह से देना शुरू कर देगा। 31 अक्टूबर से पहले उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को पूरी करनी है भर्ती प्रक्रिया। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड TGT PGT 2021 परीक्षा परिणाम अगले सप्ताह से जारी हो सकता है। चयन बोर्ड टीजीटी और पीजीटी के अंतिम परिणाम घोषित करेगा, क्योंकि पीजीटी लिखित परीक्षा के परिणाम जारी होने के 10 दिन बाद साक्षात्कार शुरू होगा। तो चयन बोर्ड पहले जो है वह पीजीटी का, उसके बाद टीजीटी का अंतिम परिणाम घोषित करेगा, क्योंकि पीजीटी में इंटरव्यू होना है। चयन बोर्ड पहले 22 अक्टूबर, यहाँ अक्टूबर नहीं सितंबर होगा, मिस प्रिंटिंग होगा, तो 22 सितंबर से ही परिणाम जारी करने की तैयारी में था, लेकिन तदर्थ शिक्षकों के आवेदन में फ्रेश अभ्यर्थियों के तौर पर आवेदन कर दिया गया था। कोर्ट के आदेश पर उन्हें आवेदन में यह जानकारी अपडेट करने का मौका दिया गया था, जिसकी जो अंतिम तिथि जो थी वह बाईस अक्टूबर बाईस सितंबर थी। देखिए यहाँ भी मिसप्रिंटिंग हुआ है, अक्टूबर लिखा है। अब परिणाम अगले सप्ताह से जारी होने के कयास लगाए जा रहे हैं। माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड की ओर से टीजीटी 2021 की परीक्षा 8 और 9 अगस्त को हुई थी, जबकि पीजीटी की जो परीक्षा है वह 17 और 18 अगस्त को संपन्न हुई थी। सुप्रीम कोर्ट का आदेश है कि माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड 31 अक्टूबर तक भर्ती प्रक्रिया पूरी करे। इस बार टीजीटी में साक्षात्कार नहीं होना है और लिखित परीक्षा का परिणाम ही अंतिम परिणाम होगा, जबकि पीजीटी में साक्षात्कार होना है। ऐसे में चयन बोर्ड पहले पीजीटी के परिणाम विषयवार जारी करेगा और समय कम होने के कारण चयन बोर्ड ने इस बार परिणाम के बाद साक्षात्कार के लिए दिए जाने वाले 20 दिन के जो समय था उसे 10 दिन का कर दिया है। पीजीटी परिणाम जारी होना शुरू होने के 10 दिन के बाद ही साक्षात्कार शुरू हो जाएगा। इसी बीच टीजीटी के विषयवार अंतिम परिणाम भी जारी होंगे। उप सचिव, यहाँ देखिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है कि उप सचिव नवल किशोर ने बताया है कि पूरी उम्मीद है कि अगले सप्ताह से परिणाम आने लगेंगे। पहले पीजीटी के और उसके बाद टीजीटी के अंतिम परिणाम जारी होंगे। तो यहाँ पे उप सचिव पवन नवल किशोर जी का कहना है कि पूरी उम्मीद है कि अगले सप्ताह से रिजल्ट जारी होने शुरू हो जाएंगे। TGT PGT के सत्ताईस हज़ार पदों के विज्ञापन के लिए चयन बोर्ड पर आज प्रदर्शन किया जाएगा। प्रदेश में पाँच लाख रिक्त पदों को शीघ्र भरे जाने की मांग को लेकर पत्थर गिरजाघर के पास युवा मंच के पदाधिकारी का धरना 21वें दिन भी जारी रहा। नया विज्ञापन जारी किए जाने की मांग को लेकर 22 सितंबर को चयन बोर्ड पर प्रस्तावित धरना सफल बनाने के लिए पदाधिकारियों ने मंगलवार को कई डेलीगेसियों में भी जनसंपर्क किया। धरने में राजेश सचान, अनिल सिंह, जयप्रकाश यादव, राजेश चौधरी, श्रीकांत मिश्र, मोहित यादव, रोहित यादव आदि सभी मौजूद रहेंगे। अगला न्यूज है कि ग्राम पंचायत सहायकों की तैनाती पर हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। चयन जा, प्रक्रिया जारी रखने की अनुमति दी अनुमति आपत्तियों पर सरकार से जवाब मांगा है। इलाहाबाद हाईकोर्ट लखनऊ पीठ ने ग्राम पंचायत में पंचायत सहायकों अकाउंटेंट, डाटा एंट्री ऑपरेटर की तैनाती पर रोक लगा दी है। हालाँकि इनके चयन प्रक्रिया को जारी रखने की अनुमति दी गई है। अदालत ने इस भर्ती से संबंधित शासनादेश को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर अपर मुख्य सचिव पंचायती राज से राज्य सरकार का पक्ष पेश करने को कहा है। स्नेहलता समेत अन्य की याचिकाओं में प्रदेश की अंठावन हजार एक सौ नवासी ग्राम पंचायतों के लिए इस भर्ती संबंधी शासनादेश में कई विसंगतियां बताई गई हैं। इनमें अभ्यर्थियों को उसी ग्राम का निवासी होने की अर्हता, कोरोना पीड़ितों के आश्रितों को वरीयता देने समेत आरक्षण संबंधी कई मुद्दे उठाए गए हैं। इन मुद्दों की न्यायमूर्ति ई आर मसूदी की अदालत ने विचार योग्य करार दिया है। वहीं याचियों का कहना है कि गत 25 जुलाई को जारी इस शासनादेश के प्रावधानों में समानता के अधिकार का उल्लंघन हुआ है। इसमें अभ्यर्थियों के हित भी प्रभावित होंगे। वहीं कोर्ट ने सरकार व ग्राम पंचायतों की को यह छूट दी है कि चयन प्रक्रिया पूरी होने के बाद वर्तमान में दिए गए आदेश के संशोधन की अर्जी चयन के ब्यौरे के साथ दे सकती है। साथ ही मामले की अगली सुनवाई तेरह अक्टूबर को नियत की गई है। तो इस पर मामले की जो सुनवाई है तेरह अक्टूबर को होगी। फिलहाल हाईकोर्ट ने इस पर रोक लगा दी है। अगला न्यूज है कि हेडमास्टर पद के लिए अब परीक्षा होगी। चालीस फीसदी पद परीक्षा से ही भरे जाएंगे और साठ फीसदी जो पद हैं उसके लिए तय होंगे मानक। बेसिक शिक्षा परिषद के जूनियर हाई स्कूलों में हेडमास्टर के पद पर तैनाती के लिए अब विभागीय परीक्षाओं को पास करना होगा। रिक्त पदों पर चालीस फीसदी भर्ती विभागीय परीक्षाओं से की जाएंगी। वहीं साठ फीसदी के लिए विभिन्न मानकों पर प्रोन्नति करके नियुक्ति दी जाएगी। केंद्र सरकार ने राज्य को इस प्रक्रिया को इकतीस दिसंबर 2021 तक पूरा करने के निर्देश दिए हैं। देश के एक लाख उनसठ हजार प्राइमरी व जूनियर स्कूलों में प्रधानाध्यापकों के बावन हजार तीन सौ सत्रह पद रिक्त हैं। इनमें से तीस हजार चार सौ छब्बीस जो पद हैं वह जूनियर हाई स्कूल के प्रधानाध्यापकों के हैं। ये पद लंबे समय से रिक्त चल रहे हैं और वार्षिक कार्य योजना की बैठक में राज्य ने केंद्र को लिखित रूप से आश्वासन दिया है कि राज्य इन्हें विभागीय परीक्षाओं व मानकों के आधार पर प्रोन्नति देकर वरीयता के आधार पर भरेगा। हालांकि केंद्र चाह रहा था कि इनमें से पचास फीसदी पद सीधी भर्ती से भरे जाएं, लेकिन राज्य ने इससे सीधे इनकार कर दिया। विभागीय अफसरों का कहना है कि हम केवल प्राइमरी स्कूलों के लिए सहायक अध्यापक सीधी भर्ती से लेते हैं और बाकी पद प्रोन्नति के आधार पर भरे जाते हैं।
इस निर्णय से कार्यरत शिक्षकों का अहित होगा और 60 फीसदी पदों के लिए ऑपरेशन कायाकल्प, बच्चों की हाजिरी और स्कूल का सेट स्कोर मिशन प्रेरणा के अन्य बिंदु मानकों के रूप में तय किए जाएंगे। तो इस तरह से अब हेडमास्टर पद के लिए परीक्षा होगी। इसी के साथ हमारा यह आज का वीडियो समाप्त होता है। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताओ और चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब करें शिक्षा जगत से जुड़ी हुई तमाम नोटिफिकेशन को पाने के लिए।